दिपावली से पहले धंतेरस कातिवहार मनाया जाता है, इस दिन खरेदारी करना बेहच शुब होता है। और अगर आप ये खरेदारी अपनी राशी के अनुसार करें, तो ये और ज्यादा लाबकारी साबित हो सकता है। खेर अगर आप ये नहीं जानते कि राशी के अनुसार क्या खरीदे, तो परेशान ना हो, ये वीडियो आपके लिए है। इसके लिए लोकलिटी ने देवघर के प्रसिद जोतिशाचारे, पंडित नंद किशूर मुदगल से खास बाचीप की है। धन तेरस को लेकर जोतिशाचारे ने क्या कहा, आईए आपको सुनाते हैं। इसको की अम्रित कहा जाता है, समुद्र मंथन के समय धनवंतरी जी आए। और अम्रित कलस जो की संजीवनी का काम करता है, आदमी को हर दवा, विमारी में दवा का जो काम आता हुआ धनवंतरी जी का ही है। तो उस दिन मा लक्षमी की क्रपा विसेस रूप से होती है, तो शामान कुछ न कुछ वस्तू ऐसा स्थाई वस्तू खड़ दें जो आपके घर में बरकरार है। आपने ये तो जान लिया कि धंतेरस क्यों खास है? चलिए अब आपको ये बताते हैं कि आप अपनी राशी के अनुसार क्या खरीच सकते हैं जिससे आपके जीवन में सुक्सम्रिद भी बनी रही है। ये लक्ष्मी के साथ आप खरीच सकते हैं फिर सब राशी वाले। कन्या राशी वाले भी आहोसन, प्रफटी, जमीन, जायदा जिदी खरना चाहते हैं तो धंतेरस के दिन कर दे। जमीन का बैना देना हो तो धंतेरस के दें, बात करना हो। और तुला राशी वाले जाडू खर दें, सबसे सस्ती जाडू खरिद कर लें, आपकी राशी के अनुसार आपके लिए बहुत अच्छा है, फैदा क्यारक होगा। और व्रिश्ची को आशी वाले धनिया खर दें, धनिया जो है वह लक्ष्मी का प्रतिक माना जाता है, उवेर का प्रतिक माना जाता है। धनुर आशी वाले गनेज लक्ष्मी की प्रतिमा या श्रीयंत्र, श्रीयंत्र भी खरिद सकते हैं। मकर रासी वाले पिले वस्तु खर दे या पीला कपड़ा कर दे जाडू भी करिद सकते हैं कुम्ब रासी वाले गनेयस जी की लक्ष्मी खर दें या गनेयस लक्ष्मी का जो फोटो होता है मिट्टी का बना होगा उसको खरीद लें या सफेद वस्तु कर दें या सिक्का खरीद सकते हैं उनके लिए सूब होगा मीन रासी वाले के लिए सोने का बरतन हो सोने का सामान हो आभुसन हो जदी सोना नहीं खरीद सकते हैं तो पीतल का ही बरतन खर दें लेकिन मीन रासी वाले कोई बरतन निस्चित खरीद करके घर लाएं और वह स्थाईधन उसमें लक्ष्मी जी का पूजा करें आपके घर में तो आज किस वीडियो में आपने जाना कि राशी के अनुसार क्या खरीदना आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है इस साल धंतेरस 29 अक्टूबर को है तो ऐसे में धंतेरस की तयारी शुरू कर ले आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रही लोकल 18